हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Pathshala Rishikesh के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग का आज का update है 18 सितंबर 2024 आज की दिनांक। ukpsc उत्तराखण्ड पुलिस s.i के जो लोग फिजिकल दे रहे हैं उनके लिए विज्ञप्ति है, उनसे संबंधित है। ज़रूरी है ध्यान से सुनिएगा, जिन लोगों ने फिजिकल दिया है उनके लिए भी और जिनका फिजिकल होना है उनके लिए भी। देखिए, अगर आपके फिजिकल में आपके फिजिकल में जेंडर गलत हो गया है, जेंडर गलत अंकित होना पाया गया, उसकी वजह से कुछ लोगों की जो शारीरिक दक्षता परीक्षा है वो संपन्न नहीं कराई जा सकी है। इस नोटिफिकेशन का यही मतलब है, जेंडर गलत अंकित हो गया है अगर, तो आप क्या करना है आपको ये सॉल्यूशन मैं इसमें बताने वाला हूँ, ध्यान से सुनिएगा। आयोग ने कहा कि ऐसे अभ्यर्थियों को जिनका जेंडर गलत हो गया है उनको पहले से ही अपने प्रवेश पत्र में देख लेना है कि क्या हमारा जेंडर गलत अंकित हो रखा है। तो ऐसे अभ्यर्थियों को क्या करना है, ऑनलाइन आवेदन पत्र में जेंडर का अंकन गलत हो गया है तो वह अभ्यर्थी अपना प्रत्यावेदन आयोग कार्यालय को डाक के द्वारा या ईमेल की सहायता से भेजें। मैं दोबारा आपको बता देता हूं कि अगर आपका अगर आपका जेंडर गलत हो गया है तो आपने वह अभ्यर्थी जो अपना जिनका जेंडर गलत हो गया वह अपना प्रत्यावेदन आयोग कार्यालय को ईमेल कर सकते हैं। ये ईमेल एड्रेस है so exam five at the rate Gmail dot com के माध्यम से दिनांक 20 सितंबर 2024 तक उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। ऐसे अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र में संशोधन कर नया प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध कराया जाएगा। ये स्पेशल बात है, ध्यान से देना, अपने साथियों के साथ शेयर करना वीडियो को, क्योंकि कोई भाई कोई बहन ऐसी हो सकती है जिसका जेंडर गलती से गलत वहाँ पर हो गया हो, जिसकी वजह से वो परीक्षा ना दे पाए। तो आपने क्या करना है कि आपने इस मेल पर जाकर, ईमेल एड्रेस पर जाकर मेल करनी है ताकि आपके लिए नया संशोधित प्रवेश पत्र जारी किया जा सके। तो ये वीडियो ज़रूर शेयर करना, भेज देना, बता देना। बहुत सारे बच्चे हैं जो परेशान होते हैं छोटी-छोटी बातों के लिए, उन तक ये पहुंच जाएगा। ठीक है, अग्निशमन द्वितीय अधिकारी परीक्षा में ऐसा बहुत ज़्यादा पाया जा रहा है, ये देखा गया है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।